this question we have to find whether we have to show that function f x defined by this is continuous at x equals to 3 तो जब x not equals to 3 ये तो ये है तो सबसे मेले अपन continuous होने के लिए function होना गा हो लिमिट x tends to 3 f of x should be equals to f of 3 ये होना चाहिए तो यहाँ पर आपन देखे है ये जब not equals to 3 है तो लिमिट x turns to 3 हो रहा है तो function क्या है एकस को है minus x minus 6 upon x minus 3 तो अगर अपन इसको लिखें इसको अपन लिख लें ऐसे इसको अपन लिख लेते हैं minus 3 minus 3 तो क्या हो जाएगा by x2 minus 3 minus x minus 3 upon x minus 3 तो क्या हो जाएगा लिमिट x turns to 3 x को लिख लिया और अगर अपन यहां पर 3 डालते हैं तो नीचे 0 होता है उपर क्या होगा 9-3 तो यह 0 by 0 फॉर्म है तो इसमें अपन डिफ्रेंशेट करेंगे उपर नीचे limit x tends to 3 2x minus 1 upon 1 कौन से रूल से किया है यह यह बाए रॉस्पिटल रूल से यह बहुत 0 by 0 की फॉर्म होग लिमिट डालने पर तो इसको उपन नीचे डिफ्रेंशेट करते थे इस रूल को ऐलस्पिटल रूल कहते है तो लिमिट x tends to 3 यह क्या हो गया 2x minus 1 upon 1 अब यहां पर लिमिट पॉट कर देंगे तो क्या आएगा 6 minus 1 5 तो लिमिट x tends to 3 x by minus x minus 6 upon x minus 3 कितना है 5 और x equals to 3 पर कितना है 5 ही है इसका मतलब function क्या हुआ fx is continuous at x equals to 3 यह रहा अपना अंसर